Hello everybody, welcome to our YouTube channel Maths Cradle. So आज की वीडियो में हम लोग Wavy Curve Method को डिस्कस करने वाले हैं। This is also a part of functions, क्योंकि जब भी हम लोग Functions में डोमेन और रेंज निकालते हैं और भी काफ़ी टाइप की इनइक्वालिटीज को भी सॉल्व करते हैं हम लोग Functions में, तो उन सभी में Wavy Curve Method बहुत ज़्यादा यूज होता है। ठीक है, तो उस चीज़ के लिए हमको Wavy Curve Method जानना बहुत ज़रूरी है कि Wavy Curve Method actually होता क्या है। सो बेसिकली जो Wavy Curve Method है ना, it is used to solve the polynomial और we can say rational inequalities. तो जब भी हमारे पास पॉलिनोमियल और या फिर पॉलिनोमियल और या रैशनल इनइक्वालिटीज आती हैं तो उनको सॉल्व करने के लिए हम लोग Wavy Curve Method का यूज करते हैं। ठीक है, तो अब देखो इनइक्वालिटी बोल दिया कि जो भी पॉलिनोमियल और रैशनल इनइक्वालिटी है, तो जब भी इक्वालिटी आती है तो हम लोग इक्वल्स टू का साइन लगाते हैं। तो इनइक्वालिटी आ रही है मतलब या तो कोई नंबर छोटा है या Functions बोल सकते हैं छोटा है या फिर बड़ा है, तो या तो साइन ग्रेटर देन का होगा या फिर लेस देन का होगा, ग्रेटर देन इक्वल्स टू और या फिर लेस देन इक्वल्स टू। तो इस टाइप के साइंस के साथ हमको डील करना पड़ेगा। ठीक है, तो पॉलिनोमियल या फिर रैशनल तक पहुंचने के लिए पहले हम लोग एक बेसिक इनइक्वालिटी कंसिडर करते हैं कि अगर हमको कोई एक बेसिक इनइक्वालिटी दे दी जाए three x minus four greater than twenty. अब देखो क्या बोल रहा है, जब हम इक्वालिटी बोलते हैं तो इक्वालिटी में जैसे हमने बोला x square minus four is equals to zero, that means मुझे x की ऐसी वैल्यूज चाहिए जब मैं डालूं इसके अंदर तो मुझे जीरो मिल जाए। तो मैं बोलती हूँ कि जो x is equals to two है और x is equals to minus two है, ये दो वैल्यूज डालने पे I can easily से कि मेरे रूट्स बन जाते हैं या फिर Functions के जीरोस बन जाते हैं, इक्वेशन के रूट्स हैं। तो मतलब मैं x is equals to two और माइनस टू डालूं तो मेरे को ये वैल्यू जीरो दे देगा। तो मुझे x की ऐसी वैल्यूज चाहिए कि मेरे को वैल्यू डालने पे ट्वेंटी से ज्यादा मिले। तो देखो अगर मैंने सपोज करो x की वैल्यू को वन डाला, x की वैल्यू को वन डालने पे मुझे क्या मिलेगा, three minus four that is minus one. तो माइनस वन तो बड़ा नहीं हो सकता ट्वेंटी से। फिर मैंने x की वैल्यू को टू डाला, थ्री डाला, ऐसे मैं डाल के देखती हूँ तो क्या कौन सी वैल्यू ऐसी होगी जिसके डालने के बाद से ये वैल्यू हमेशा बड़ी होती जाएगी ट्वेंटी से। मैंने x की वैल्यू को सेवन डाला तो सेवन थ्री सा twenty one, twenty one minus four ये भी ट्वेंटी से छोटा आएगा। फिर मैंने सेवन एट एक्स की वैल्यू को नाइन डाल दिया तो क्या नाइन से छोटा, मतलब मैंने अगर एट डाला, एट थ्री सा twenty four, twenty four minus twenty four minus मैंने क्या डाला four, twenty four minus four is twenty. तो अब मुझे twenty is greater than twenty, तो ऐसा तो नहीं होता, ट्वेंटी तो इक्वल्स टू ट्वेंटी है ना।
तो मतलब मुझे x से x की वैल्यू 8 से बड़ी लेनी पड़ेगी, क्योंकि मैं जैसे 8 ले रही हूँ ना वैसे तो मुझे इक्वालिटी मिल रही है। तो अगर मुझे इसे सॉल्व करना है तो मैं कैसे करूंगी, तो इसको मैं लिख सकती हूँ three x is greater than twenty plus four. तो एक्चुअली मैंने क्या किया, दोनों साइड प्लस फोर कर दिया, तो यहाँ प्लस फोर करने पे ये जीरो हो जाएगा, यहाँ प्लस फोर करने पे ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा। So this is three x greater than twenty four. अब मुझे क्या करना है, मुझे x की वैल्यू चाहिए, तो मुझे थ्री नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूंगी, दोनों साइड थ्री से डिवाइड कर दूंगी। So this will be x is greater than eight. तो that means मुझे x की वैल्यू चाहिए आठ से बड़ी, जो भी एट से बड़ी वैल्यूज होंगी वो इस इनइक्वालिटी का सोल्यूशन होगा। ठीक है, अब मुझे इसी चीज को नंबर लाइन पे प्लॉट करना है। ठीक है, तो जब भी मेरे पास मैं किसी भी इनइक्वालिटी को सॉल्व करती हूँ ना, तो मेरे पास हमेशा जो सोल्यूशन आते हैं ना in the forms of intervals आएंगे। ठीक है, अब देखो ये क्या इंटरवल्स कैसे बनाते हैं। मैंने क्या किया, नंबर लाइन पे प्लॉट किया x is equals to eight. उसने क्या बोला कि x की वैल्यू आठ से बड़ी है। हम्म, तो जब भी देखो मेरे पास ना यहाँ चार तरह के इंटरवल्स आते हैं, कौन कौन से, देखो फर्स्ट टाइप ऑफ इंटरवल होता है open interval, then second kind of interval is closed interval, then third kind of interval is semi open, we can say semi open intervals और semi closed intervals, semi closed intervals. अब देखो इनको प्लॉट कैसे करते हैं। ओपन मीन्स कि जो भी हम एंड पॉइंट्स ले रहे हैं ना किसी भी रियल लाइन पे, सपोज मेरे पास एक ए पॉइंट है, ये कोई बी पॉइंट है, अगर मैंने बोला कि मेरे पास ओपन इंटरवल है तो मतलब I will not include my A and B. तो ये मेरे पास जब भी ऐसा कर्व ब्रैकेट होता है ना, तो ये मेरा क्या होता है, ओपन इंटरवल हो रहा है, मतलब मैंने ए और बी को, ये मेरा जो ए और बी पॉइंट है मैंने इनको एक्सक्लूड कर दिया, मतलब इनको हटा के जो बीच की वैल्यूज है ना वो सारा मेरे पास सोल्यूशन है। ठीक है, क्लोज इंटरवल मतलब मैंने ए और बी को भी इंक्लूड कर दिया इसके अंदर, जो मेरे पास इंटरवल है मैंने ए और बी को इंक्लूड कर दिया तो मेरे पास ये क्या बन गया, क्लोज इंटरवल, मतलब ए और बी भी है इसके अंदर। फिर मैंने क्या बोला, सेमी ओपन या सेमी क्लोज, मतलब ये एक साइड से तो बंद होता है, एक साइड से ओपन होता है, और I can say यहां से ओपन हो सकता है, यहां से क्लोज हो सकता है। तो it can be like this is open, this is close, और it can be like this is close, this is open. ठीक है, तो इस टाइप के इंटरवल्स बनते हैं। अब इसने बोला कि जो x की वैल्यू है ना एट से बड़ी होनी चाहिए, तो इसका मतलब x is equals to eight तो यहाँ पे इंक्लूड नहीं हो सकता, क्योंकि इसकी वैल्यू बोल रहा है एट से बड़ी, that means I can not include x is equals to eight, so this value will be greater than eight.
So I can say that x belongs to eight to infinity. So this is my open brackets because यहाँ पे जो आठ है वो इंक्लूड नहीं हो रहा। तो मैं सॉल्यूशन को ऐसे भी लिख सकती हूँ इंटरवल्स की फॉर्म में और इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, और इसको अगर नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है तो वो ऐसे डिनोट होगा। ठीक है, अब एक और इनइक्वालिटी लेते हैं, मतलब अगर हमें किसी और इनइक्वालिटी को सॉल्व करना है, suppose minus five x six minus five x is greater than equals to twenty one. ठीक है, तो सबसे पहले तो मुझे सिक्स को रिमूव करना है यहाँ से। सिक्स को रिमूव करूंगी तो क्या करना पड़ेगा, माइनस सिक्स करना पड़ेगा दोनों side. So minus five x greater than equals to twenty one minus six, so this will be minus five x और ये क्या हो जाएगा, greater than equals to plus fifteen. अब देखो <clears throat> जब भी एडिशन की बात आती है, सब्ट्रैक्शन की बात आती है, या फिर मैं डिवाइड कर रही हूँ, sorry addition, multiplication and division, तो इस केसेस में क्या होता है, इनइक्वालिटी का साइन हमेशा सेम रहता है, कोई दिक्कत नहीं होती। अब लेकिन देखो मुझे यहाँ से माइनस फाइव को रिमूव करना है तो मुझे माइनस फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक बात है, जब भी मुझे नेगेटिव साइन, कोई भी नेगेटिव साइन से मल्टीप्लीकेशन करनी होती है ना इनइक्वालिटी में, तो इनइक्वालिटी का साइन हमेशा रिवर्स हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है, देखो इसको एक छोटे से एग्जाम्पल से लेके समझो। अगर मेरे को बोला कि ten is less than eleven, पता है हमको कि जो दस है वो छोटा है ग्यारह से। अब मेरे को क्या करना है, नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई कर देना दोनों साइड, माइनस टेन और माइनस इलेवन। जैसे ही मैंने ये काम किया, अब देखो क्या माइनस टेन भी छोटा होता है क्या माइनस इलेवन से? ऑब्वियसली नोट, जैसे ही नेगेटिव लगा दिया साइन हमने, वैसे ही क्या हो गया, इनइक्वालिटी उल्टी हो गई, क्योंकि minus eleven is always less than minus ten. तो इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए क्या हम बोल सकते हैं कि जैसे ही मैंने माइनस फाइव से डिवाइड किया यहाँ और यहाँ, तो ये क्या हो गया, x is less than equals to minus three. तो अब इस केस में क्या हुआ कि मुझे वो सारी वैल्यूज चाहिए जो कि माइनस तीन के इक्वल है या फिर माइनस थ्री से छोटी है। फिर से I do the same thing, this is my minus three. अब मेरे को इंक्लूड करना है माइनस थ्री को because equality का साइन है, तो जैसे इक्वालिटी आती है तो I can include my point. So this is the solution. थोड़ा सा हम इसको बोल्ड कर देंगे, सो जिससे ये रिप्रेजेंट हो जाएगा कि मेरा ये सोल्यूशन है। तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, सोल्यूशन हो जाएगा गिवन इनइक्वालिटी का। ठीक है, <clears throat> तो मेरे पास ये हो गया इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करने का तरीका। अब देखो <clears throat> जब भी हमारे पास इंटरवल्स आते हैं, जैसे हम लोग सेट्स में करते हैं ना, सेट्स का यूनियन, इंटरसेक्शन, वैसे ही हम लोग ना इनइक्वालिटी में जैसे हमारे पास अलग अलग इंटरवल्स आते हैं ना, जैसे यहाँ पे तो हमारे पास सिर्फ पर्टिकुलर एक ही इंटरवल आया, ठीक है, लेकिन सपोज करो मेरे पास कुछ सोल्यूशन इस तरीके से आया कि एक सोल्यूशन बोल रहा है कि टू से फाइव के बीच में है, एक और सोल्यूशन है वो फोर से एट के बीच में है। एक सोल्यूशन क्या बोल रहा है, टू से फाइव, एक और सोल्यूशन क्या बोल रहा है, five four to eight, ठीक है। अब मुझे इन दोनों का यूनियन निकालना है, तो मैं इस टाइप के इंटरवल्स के लिए अगर मेरे पास मुझे यूनियन निकालना पड़े तो मैं सेट्स, जैसे मैं सेट्स में यूनियन निकालती हूँ वैसे मैं इंटरवल्स में भी, क्योंकि intervals is also a kind of set, okay, it is a subset of real line. ये चीज हमने सेट्स में भी डिस्कस किया था कि जो हमारे पास रियल लाइन है ना उसके बहुत सारे सबसेट्स बनते हैं हमारे पास इंटरवल्स। तो अगर किसी को ये टॉपिक डिटेल में देखना है तो सेट्स वाला जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके चेक कर सकते हैं कि जो रियल लाइन है हम उसके इंटरवल्स कैसे बना सकते हैं, इंटरवल्स कैसे हमारे पास सबसेट्स बनते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही तो मैं क्या बोल सकती हूँ यहाँ पे x बिलोंग करेगा two to five, two to five union four to eight, ठीक है। यहाँ तो जैसे कॉमन पार्ट भी आ रहा है, अगर कुछ इस तरीके से आ जाए जिसमें कुछ भी कॉमन ना हो, ये पार्ट हो देन ये वाला पार्ट हो, तो इसमें क्या करूंगी, ये ए बी सी डी है कुछ, तो क्या हो जाएगा x belongs to A B then union x belongs to C comma D, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यूनियन इंटरसेक्शन कुछ भी निकाल सकती हूँ सेट्स के केस में। अब जैसे ऊपर वाला क्वेश्चन है, अगर मुझे इसी में इंटरसेक्शन निकालना हो, इंटरसेक्शन बोले तो कॉमन वाला पार्ट, कॉमन वाला पार्ट मतलब जो पहले वाली में भी आ रहा हो और जो दूसरी वाली में भी आ रहा हो, तो कॉमन पार्ट तो मैं बोल सकती हूँ ना कि जो इतना पार्ट है ये मेरा कॉमन है, तो यहाँ पे अगर इंटरसेक्शन पूछा जाए तो x belongs to four to five, ये मेरा इंटरसेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इस तरीके से इंटरवल्स में यूनियन इंटरसेक्शन कुछ भी निकाल सकती हूँ, ठीक। अब हम लोग एग्जाम्पल्स के थ्रू देखते हैं कि जो भी हमारे पास पॉलिनोमियल इनइक्वालिटी होती है उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, पॉलिनोमियल इनइक्वालिटी को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं x minus nine and x minus twelve that is greater than zero, ठीक है। तो अब देखो क्या करना है, <clears throat> जब भी मेरे पास कोई पॉलिनोमियल इनइक्वालिटी आ रही है ना, तो पहली चीज तो जो राइट हैंड साइड है ना यहाँ पे सब कुछ क्लियर होना चाहिए, दैट इज पॉजिटिव। तो यहाँ सब कुछ मेरा पॉजिटिव होगा तो मेरे पास आगे प्रोसीड कर सकती हूँ मैं यहाँ पे। अब देखो <clears throat> यहाँ पे मेरे पास दो क्रिटिकल पॉइंट्स है। क्रिटिकल पॉइंट्स कौन से होते हैं? Critical points are those points at which the numerator and the denominator of the function is zero. अब यहाँ डिनोमिनेटर तो है ही नहीं क्योंकि पॉलिनोमियल है हमारे पास, ठीक है। तो बट रैशनल के केस में ध्यान रखना है, पॉलिनोमियल है तो मतलब यहाँ पे जो फंक्शन फैक्टर जीरो बना दे रहा है वो वो पॉइंट्स लिखने हैं। तो वो वो पॉइंट्स कौन से हुए, नाइन हुआ और ट्वेल्व हुआ। अब इस क्रिटिकल पॉइंट ने हमारी रियल लाइन को ना तीन रीजन्स में डिफाइन कर दिया। ये जो पूरी रियल लाइन थी तीन पार्ट्स में डिवाइड हो गई, first region, second region and this is my third region. अब देखो जो भी मेरे पास पहला रीजन है, हम लोग ऐसे भी मान सकते हैं, इसको ऐसे भी मान सकते हैं, ठीक है। अब मैं अगर सपोज नाइन से छोटे वाला पार्ट ले रही हूँ या ट्वेल्व से बड़े वाला पार्ट ले रही हूँ, इसको हम ऐसा कर लेते हैं, इसको फर्स्ट बोल देते हैं, इसको सेकंड और इसको third. So this is first, this is second, this is third, ठीक है। <clears throat> क्योंकि हम लोग हमेशा राइट साइड से शुरू करते हैं, इसका रीजन क्या है वो भी हम लोग आगे सीखेंगे, कैसे हम लोग राइट से क्यों शुरू करते हैं, ताकि हम एक स्टैंडर्ड एक तरीका बना लेते हैं ताकि हमको बहुत ज्यादा सोचने वाला काम ना करना पड़े, ठीक है। अभी इसको समझते हैं कि ये कैसे होता है सॉल्व। ट्वेल्व से कोई भी बड़ी वैल्यू ली मैंने, सपोज करो बड़ी लेनी है, कितनी भी बड़ी हो सकती है वो, थर्टीन भी हो सकती है, ट्वेंटी भी हो सकती है, वन थाउजेंड भी हो सकती है, कोई भी हो सकती है, बस बारह से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने क्या किया, थर्टीन लिया, थर्टीन लेने पर ये वाली वैल्यू पॉजिटिव है, ये वाली वैल्यू पॉजिटिव है, so my entire function will be positive in this interval. अब मैंने क्या किया, नाइन और ट्वेल्व के बीच में ली, I am taking ten here, so ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव हो जाएगा, तो मेरा एंटायर फंक्शन क्या होगा, नेगेटिव हो जाएगा। Yes, so this will be negative. अब मुझे नाइन से छोटा लेना है, एट लिया सपोज, तो ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, पूरा नेगेटिव, नेगेटिव, नेगेटिव क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट में है तो पॉजिटिव करके दे देगा। तो मतलब ये जो फंक्शन है ना पूरा मेरे पास, ये वाला फंक्शन पूरा पॉजिटिव कहाँ कहाँ होगा, इस इंटरवल में और इस इंटरवल में, ठीक है। जैसे ही तुम क्रिटिकल पॉइंट्स को प्लॉट करते हो ना, तो वैसे एक चीज ध्यान में रखनी है कि मैं इन पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती। तो क्या मैं नाइन को इंक्लूड कर सकती हूँ? नहीं कर सकती, क्योंकि यहाँ पे इक्वल्स टू जीरो नहीं है। अगर इक्वल होता then I can include here, तो I can not include nine here, तो यहाँ पे मुझे ओपन चाहिए, ये twelve should be open, okay. अब मुझे क्या चाहिए, those values of x for which function is positive, वो हमने ऑलरेडी प्लॉट कर ली है। तो x belongs to minus infinity to nine <clears throat> union twelve to infinity, ठीक है, ट्वेल्व टू इन्फिनिटी। तो ये मेरे पास पॉलिनोमियल इनइक्वालिटी का सोल्यूशन हो गया। इस इनइक्वालिटी को मैं कैसे सॉल्व करूंगी, बाय यूजिंग दिस मेथड, ठीक है। अभी तो थोड़ा हमें काम करना पड़ा, हमने पॉइंट्स को डाला फिर चेक किया, पॉइंट्स को डाल डाल के चेक किया, तो जैसे जैसे हम लोग आगे सीखेंगे तो हमें इस चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल लेके चलते हैं, ठीक। हम लोग क्या करेंगे, हर एक क्वेश्चन में ना थोड़ा सा लेवल अप करेंगे, हम लोग सीखेंगे कुछ नया सीखेंगे उस हर क्वेश्चन में, ठीक है। तो अब देखो <clears throat> मुझे क्या बोला गया है, x minus one, this time this is I am taking x square minus nine less than equals to zero, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, पहले मुझे देखो मुझे फैक्टर्स बनाने हैं इसके प्रॉपरली। जो भी मेरे पास कोई भी एक्सप्रेशन आता है ना, तो मेरा पहला काम क्या है, मेरे को प्रॉपरली फैक्टर्स बनाने हैं इसके। तो मैंने क्या किया, x square minus three can, x square minus nine can be written as x minus three and x plus three.
Less than equals to zero. फिर से वही काम करना है, नेगेटिव नंबर्स को प्लॉट का, क्रिटिकल पॉइंट्स को प्लॉट करना है, minus three, plus one and plus three, ठीक है। फिर से मुझे क्या करना है, अपने रीजन्स डिफाइन करने हैं, first region, second, third, fourth, ठीक। अब मुझे क्या करना है, वही काम करना है वापस से, थ्री से बड़ा कोई नंबर लेना है। Suppose I am taking four here, four से क्या होगा, पहला भी positive, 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 all is positive, so this is positive. अगले में क्या होगा, टू लिया मैंने suppose, this is positive, this is negative, this is positive, so my entire function is negative here. अब मैंने क्या किया, माइनस थ्री और वन के बीच में I am taking zero here, negative, negative, positive, so पूरा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। फिर मैंने माइनस थ्री से छोटा लिया, so I am taking here minus four, so this is negative, this is negative and this is negative, so my entire function is negative. तो मुझे less than equals to zero चाहिए, तो मैंने क्या बोला था, जैसे ही मैं पॉइंट्स को प्लॉट करती हूँ मुझे चेक करना है कि मैं कौन कौन से पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकती हूँ। तो उसने बोला है कि this function must be less than equals to zero, तो इसका मतलब I can include all my points here, right. So this will be close dot, it will not be a hollow circle. Okay, so x belongs to where? Less than 0, that means this interval and this one. So x belongs to minus infinity to minus 3 union 1 to 3. So this will be my solution for the given inequality. ठीक है, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अब देखो थोड़ा सा यहाँ पे हमने ट्विस्ट कर दिया। अब एग्जाम्पल में क्या है, three minus x, x minus five and x minus seven greater than zero. देखो अभी तक तुमने जितने भी क्वेश्चन नोटिस किए होंगे दोनों में क्या था कि जो भी इनको करने से पहले ना हम लोग एक काम करते हैं, इस वाले क्वेश्चन को नॉर्मल मेथड से करते हैं सॉल्व। ठीक है, क्रिटिकल पॉइंट्स को प्लॉट करते हैं, this is three five seven. ठीक है, वापस से रीजन डिफाइन करेंगे, first region, second region, third region and we have fourth region. वापस से वही काम करना है, एट लिया तो this is positive, this is positive, this is positive, this is positive always. Okay, sorry eight लिया तो ये नेगेटिव हो जाएगा ना, ये नेगेटिव होगा, ये पॉजिटिव, ये positive, so my entire function is negative here. अब मैंने क्या किया, फाइव और सेवन के बीच में I am taking six here, so this is negative, six लेने पे ये पॉजिटिव रहेगा और ये नेगेटिव हो जाएगा, तो ये पूरा क्या बन गया, पॉजिटिव बन गया। ठीक है, फिर मैंने क्या किया, थ्री और फाइव के बीच में फोर ले लिया, so this will be negative, this will be negative and this is also negative, तो पूरा फंक्शन क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। फिर मैं थ्री से छोटा लूंगी, जीरो लिया सपोज, तो ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये negative, so entire function is positive in this interval.
अब मुझे वो वैल्यूज चाहिए x की जहां पर फंक्शन जो है ग्रेटर देन जीरो है, तो I can not include any point here. Okay, greater than zero है मतलब यहाँ और यहाँ, तो I can say that x belongs to minus infinity to plus three union five to seven. अच्छा देखो, ये हमने नॉर्मल मेथड से डिस्कस कर लिया, लेकिन अगर हम लोग एक चीज नोटिस करें पिछले एग्जाम्पल्स में, अभी तक दोनों में हमने किया था तो क्या हो रहा था, हमेशा पॉजिटिव पहले आ रहा था और फिर उसके बाद ऑल्टरनेटिवली चेंज हो रहा था। तो हमारा इस क्वेश्चन में क्या हुआ, थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया, नेगेटिव से शुरू हुआ और फिर ऑल्टरनेट हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, ये नेगेटिव से शुरू होकर फिर ऑल्टरनेट चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे देखो थोड़ा सा चेंज आया। अभी तक जो फंक्शंस थे ना उसमें क्या था, x माइनस ए टाइप के फैक्टर थे, मतलब जो x का जो कोफिशिएंट था हमेशा वन था। यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस आ गया कि जो x का कोफिशिएंट है ना वो माइनस वन दे दिया इसने। तो अगर हम इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा बदल कर दे, क्या कर दे हम लोग, थ्री माइनस एक्स को ना minus of x minus three लिख दे, तो एक नेगेटिव साइन कॉमन आ गया। और जैसे ही मेरे को नेगेटिव साइन कॉमन मिल जाता है ना, तो मैं जब मल्टीप्लाई करूंगी दोनों साइड इनइक्वालिटी के, तो हमने पढ़ा था कि जैसे ही नेगेटिव से मल्टीप्लाई करती हूँ तो इनइक्वालिटी रिवर्स हो जाती है। तो x minus three, x minus five और x माइनस सेवन, ये हो गया लेस देन जीरो। अब देखो मुझे वही काम करना है, थ्री फाइव सेवन सारे हॉलो स्क्वायर्स होंगे, हॉलो सर्कल्स होंगे। अब देखो सात से बड़ा कुछ भी डालो तो यहाँ हमेशा पॉजिटिव मिलेगा, यहाँ हमेशा नेगेटिव मिलेगा, यहाँ हमेशा पॉजिटिव मिलेगा, यहाँ हमेशा नेगेटिव मिलेगा। अब देखो वापस से हमारा जो पुराने वाला पैटर्न था वो वापस आ गया, पॉजिटिव से शुरू होके ऑल्टरनेट चेंज हुआ, पॉजिटिव से शुरू होके ऑल्टरनेट चेंज होता जा रहा है। तो अब मुझे कौन सा चाहिए, नेगेटिव वाला इंटरवल, सो ये वाला और ये वाला। तो यहाँ से भी मुझे क्या मिला, सोल्यूशन तो वही मिला ना, minus infinity to three union five to seven. ठीक है, तो मुझे क्या ध्यान रखना है, पहली चीज तो स्टैंडर्ड Wavy Curve लगाने के लिए पहला कि जो फैक्ट जो फैक्टर्स ले रही हूँ ना उसका जो कोफिशिएंट है दैट मस्ट बी वन। ये हमने पहली चीज नोटिस करी स्टैंडर्ड फंक्शन की ओर ले जाते हुए। ठीक है, अभी और भी चीजें आएंगी, ये पहली चीज थी हमारी जो हमने नोटिस करी। अब हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। <clears throat> X into x minus five that is greater than equals to six. क्या हमने इस टाइप का क्वेश्चन किया है पहले? नहीं किया हमने। तो अभी तक जितने भी क्वेश्चन किए हैं हमने ये चीज नोटिस करी है कि जो आर एच एस में है दैट मस्ट बी जीरो। तो इसका मतलब पहले मुझे इसको जीरो बनाना पड़ेगा। जीरो बनाने के लिए मुझे दोनों साइड माइनस सिक्स करना पड़ेगा। तो ये x square minus five x minus six greater than equals to zero हो गया। अब मेरे पास एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन आ गया, तो मतलब क्या मैं इसको फैक्टर्स कर सकती हूँ, क्योंकि क्वाड्रेटिक है तो I can make factors here. So this is x square minus three x minus two x minus six greater than equals to zero.
Uh, sorry, this will be, is it correct? X square minus 5x minus 6 greater than 0. So this is 3 ones are 3, or we can take 6 ones are 6 here, right? So this is 6x plus x minus 6 is greater than equals to 0. So this is x into x minus 6 plus 1 into x minus 6. So the factors are x plus 1 and x minus 6. तो अब इसमें वापस से हमें वही करना है, माइनस वन प्लस सिक्स। तो मतलब जब भी मुझे फैक्टर्स अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में दिख जाते हैं ना, तो मुझे स्टार्ट करना है पॉजिटिव साइन से, और यहाँ पे साइंस में इंक्लूड कर सकती हूँ माइनस वन और सिक्स को, और ऑल्टरनेटिवली चेंज कर देना है, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, positive interval, so this one and this one. So x belongs to minus infinity to minus one union plus six to infinity. तो इस केस में सॉल्यूशन बन गया ये मेरा, ठीक है। अब मेरे को नेक्स्ट एग्जाम्पल में थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया। अब क्या किया मैंने, फैक्टर्स तो लिए, ठीक, फैक्टर्स लिए, साथ में ना मैंने फैक्टर का ना पावर भी कर दिया। अभी तक मैंने कोई भी क्वेश्चन किया उसमें फैक्टर का पावर नहीं था, पावर नहीं था किसी में, है ना। तो अब मैंने पावर बढ़ा दिया। अब देखते हैं क्या चेंज आता है इस पे। फिर से मुझे काम वही करना है, प्लॉट, सॉरी, प्लॉट करना है अपनी रियल एक्सिस पे पॉइंट्स को। तो ये मेरे पास माइनस थ्री है, टू है एंड फाइव है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है वापस, देखो फाइव से बड़ा कोई भी पॉइंट लूंगी, सिक्स लिया सपोज, ये पॉजिटिव होगा, ये पॉजिटिव होगा, ये पॉजिटिव होगा, पूरा फंक्शन क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। टू और फाइव के बीच में लूंगी, सपोज मैंने लिया फोर, फोर लेने से ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, सो यहाँ पे मिल गया नेगेटिव। माइनस थ्री से टू के बीच में, suppose I am taking zero here, so this is positive, this is negative, this is positive, यहाँ पे भी नेगेटिव मिल गया। फिर यहाँ पर माइनस थ्री के लिए लिया, छोटे के लिए, तो क्या हुआ, फिर से पॉजिटिव मिलेगा, ठीक है। <coughs> चेक कर सकते हैं इसको। अब देखो अभी तक जितने भी क्वेश्चन करे, क्या कहीं पर ऐसा हुआ कि लगातार सेम साइन आया हो? यहाँ पे दो कंसेक्यूटिव सेम साइन आ चुके हैं, तो ऐसा तो एक बार भी नहीं हुआ ना कि कंसेक्यूटिव सेम साइन आ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या लोचा हो रहा है कि साइन कंसेक्यूटिव आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं वो भी। तो यहाँ पर ये जो x माइनस टू का पावर था ना, इसने थोड़ा सा झोल कर दिया। अगर ये पावर ऑड होता तो यहाँ पे फिर ये ऑल्टरनेटिव ही आते, लेकिन यहाँ पे just because power is positive, that is an even number, तो इसके लिए हमारे पास क्या हुआ, एक रिपीट नहीं हुआ, मतलब ये रिपीट हो गया जो हमारे पास साइन था, ठीक है। तो अब देखो ये होता क्या है यहाँ पर, तो यहाँ पर एक और चीज अप्लाई होती है जब भी हमारे पास पावर्स होती है ना, अलग अलग पावर्स के केस में हमें एक चीज और ध्यान रखनी है वेवी कर्व के लिए। देखो पहला काम हमको क्या करना है, आर एच एस को जीरो बनाना है। दूसरा काम हमको क्या करना है, फैक्टराइज करना है। तीसरा काम हमको क्या करना है, एक्स के जो भी साइन है that must be positive and coefficient of x should be one, ठीक है।
उसके बाद हमको क्रिटिकल पॉइंट्स को मार्क करना है। क्रिटिकल पॉइंट्स को मार्क करके हमको बताना है कि ये ओपन है या क्लोज है। तो यहाँ पे क्लोज हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पे अगर तुम्हें पॉइंट्स डाल डाल के देखना है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा थोड़ा अगर यहाँ पे तीन पॉइंट्स है, अगर सपोज ऐसे बीस फैक्टर्स दे दिए, तीन फैक्टर, चार फैक्टर, पांच फैक्टर, ज्यादा फैक्टर्स दिए तो हर रीजन में थोड़ा प्लॉट कर करके देखेंगे, ज्यादा पॉइंट्स आ गए तो, तो उसके लिए हमको क्या जुगाड़ देखना है। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक पैटर्न ऑब्जर्व किया। जब भी देखो पहला काम हमको क्या करना है, देखो कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पे, पहला जो हमें करना है वो क्या है, फैक्टराइज करना है इसको, और उससे पहले भी राइट हैंड साइड को, right hand side must be, right hand side must be zero, फिर फैक्टराइज कर दिया। उसके बाद x must be of positive sign and the coefficient of x must be, coefficient of x must be positive, ठीक है। आफ्टर that उसके बाद मेरे को क्या करना है, क्रिटिकल पॉइंट्स को मार्क करना है, मार्क दी क्रिटिकल पॉइंट्स। उसके बाद ओपन है या क्लोज है, ओपन सर्कल है या क्लोज सर्कल है, उसको मार्क कर देना है। वो मार्क कर दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, साइंस देखेंगे वेदर इट इज पॉजिटिव और नेगेटिव। अब देखो अगर मान लो यहाँ पे सारी पावर्स ऑड होती हैं, ऑड होती है तो क्या होता है, साइन पॉजिटिव से हमेशा शुरू होगा और ऑल्टरनेटिवली चेंज होता जाएगा। लेकिन अगर कोई और पावर बन जाती है, सपोज हमने यहां तक कर लिया, यहां तक कर लिया, ठीक, अब मेरे पास पावर्स का देखना है मुझे, तो पहला साइन तो हमेशा मेरे पास आएगा पॉजिटिव। उसके बाद क्या करना है, अब देखो पहला मेरे पास क्रिटिकल पॉइंट है फाइव, तो फाइव के कॉरेस्पॉन्डिंग जो पावर है मुझे इस फैक्टर के कॉरेस्पॉन्डिंग पावर देखनी है। If the power is odd, we have to check the power. If power is odd, in that case I will change my sign, change my sign. If power is even, I will not change my sign. Okay, तो अब देखो फाइव था ना, पावर क्या थी ऑड, साइन चेंज कर दिया। टू था, टू का पावर क्या है इवन, सो साइन को मैंने चेंज नहीं किया। माइनस थ्री का पावर ऑड, साइन चेंज कर दिया। तो अब मुझे कौन सी वैल्यू चाहिए for which function is greater than equals to zero, मतलब एक तो ये वाला इंटरवल हो जाएगा और एक ये वाला इंटरवल हो जाएगा। तो x belongs to minus infinity to minus three union five to infinity. तो ये जो पॉइंट्स है ना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसको मुझे ध्यान में रखते हुए मैं किसी भी पॉलिनोमियल इनइक्वालिटी या रैशनल इनइक्वालिटी, बड़ी से बड़ी इनइक्वालिटी को आई कैन इजीली सॉल्व। अब एक रैशनल इनइक्वालिटी लेके चलते हैं, मेथड बिल्कुल सेम रहेगा, बस ध्यान रखना है कि जो रैशनल में जो नीचे वाले पॉइंट्स है ना, उनको हॉलो सर्कल से मार्क करना है, ठीक है। कुछ भी फैक्टर ले लेते हैं, x minus three raise to power four, फिर मैंने लिया x plus one divided by x minus two whole raise to power five into x square plus four. This is greater than equals to zero.
ठीक है, देखो पहली बात तो फैक्टराइज तो ऑलरेडी है ये। अब एक और चीज का ध्यान रखना है हमको, <coughs> ये वाला जो एक्सप्रेशन है, क्या ये एक्सप्रेशन कभी भी नेगेटिव हो सकता है क्या? कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि x square is always positive, positive में पॉजिटिव ऐड करेंगे तो कभी भी इनइक्वालिटी पे फर्क नहीं डालेगा। तो अगर मैं इस एक्सप्रेशन को यहाँ ले जाऊं तो कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है मेरे को। तो मैंने क्या किया, x minus three whole raise to power four x plus one divided by x minus two raise to power five. अब मेरे पास ये सिर्फ इतना ही एक्सप्रेशन बचा है, क्योंकि x square x square plus four तो जीरो बन चुका है क्योंकि पॉजिटिव नंबर है। ठीक है, क्या करना है मुझे, पहले तो फैक्टराइज है, एक्स का कोफिशिएंट वन है, पॉजिटिव है, ये सब मैंने चेक कर लिया। ठीक है, राइट हैंड साइड भी जीरो बन चुका है ऑलरेडी। क्रिटिकल पॉइंट्स को मार्क कर लेना है, दैट इज माइनस टू और minus one, plus two and plus three. ठीक, first sign will always be positive, और टू को हॉलो सर्कल से मार्क कर देंगे क्योंकि रैशनल जो भी डोमेन डिनोमिनेटर वाला फंक्शन होता है वो कभी भी जीरो नहीं बन सकता, तो टू डालने पे जीरो बन जाएगा, और I can include these points. ठीक है, अब देखो थ्री के कॉरेस्पॉन्डिंग पावर देखनी है, power is even so I will not change my sign. Two के कॉरेस्पॉन्डिंग पावर क्या है, ऑड है, so that means this will change the sign. Minus one के कॉरेस्पॉन्डिंग पावर वन है, that is odd, so I will change my sign. अब मुझे क्या चाहिए, greater than equals to zero, that means this वाला interval and this वाला interval. So x belongs to minus infinity to minus one, I can include minus one here, union two to infinity. अब देखो अगर ये पॉइंट इंक्लूडेड है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर इंक्लूडेड नहीं है ना तो मुझे अलग अलग स्प्लिट करके लिखना पड़ेगा ऐसे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे इंक्लूडेड है तो मुझे यहाँ स्प्लिट करने की कोई जरूरत नहीं है, I can directly write two to infinity. Okay, तो ये मेरे पास इस रैशनल इनइक्वालिटी का सोल्यूशन आ गया। तो इस तरीके से मैं किसी भी बड़े से बड़ी इनइक्वालिटी को सॉल्व कर सकती हूँ अगर मेरे पास रैशनल या पॉलिनोमियल में है। अब हम एक एक्सप्रेशन लेते हैं, x minus one raise to power two thousand fifteen, x plus four raise to power two thousand twenty two, फिर मैंने ले लिया x plus twenty, x plus two raise to power two four twenty four divided by x minus seven raise to power कितना ले सकते हैं, कुछ भी ले लो, वन नाइन्टी सेवन ले लेते हैं। फिर x minus five raise to power hundred, this is greater than zero. ठीक है, अब देखो मुझे क्या करना है, फैक्टराइज है ऑलरेडी, एक्स के कोफिशिएंट वन है, राइट हैंड साइड जीरो है, क्रिटिकल पॉइंट्स को प्लॉट कर देना है। ठीक है, क्रिटिकल पॉइंट्स कौन कौन से हैं, One, minus four, minus two, seven and five. ले लेते हैं इन पॉइंट्स को, minus four, minus two, one, five, seven. First sign will always be positive. अगला साइन कैसे होगा, देखो सेवन का कॉरेस्पॉन्डिंग पावर देखो one ninety seven, that is an odd number, sign will change. अरे एक और चीज कि जो सेवन और फाइव है we can not include another points. अब देखो बाकी पॉइंट्स का बताओ क्या इंक्लूड होगा कि नहीं होगा। ये बोल रहा है कि सिर्फ ग्रेटर देन जीरो है, इक्वल नहीं बोल रहा, तो इसका मतलब ये वाले पॉइंट्स भी हॉलो ही रहेंगे। अगर इक्वल होता तो फिर ये इंक्लूड हो जाते, ठीक है, तो ये पॉइंट इंक्लूड नहीं होगा। तो अब देखो फाइव के कॉरेस्पॉन्डिंग चेक करो, हंड्रेड है तो मतलब मेरे पास इवन पावर है, इवन पावर है तो साइन चेंज नहीं होगा। वन के लिए टू थाउजेंड फिफ्टीन ऑड है, that mean sign will change. Minus two के लिए इवन है, sign will not change. Minus four के लिए इवन है, साइन will not change. मुझे क्या चाहिए, greater than zero, that means this interval, this interval, this interval and this one. अब देखो यहाँ पे कॉन्टिन्यूस तीन इंटरवल्स हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि minus infinity to one direct लिख लेंगे, क्योंकि बीच में तीन पॉइंट्स मिसिंग है। तो ध्यान रखना है कि x belongs to minus infinity to minus four union minus four to minus two union minus two to one union seven to infinity. तो ये मेरे पास क्या हो गया, रैशनल इनइक्वालिटी का सोल्यूशन। तो इस तरीके से कितनी भी बड़ी मेरे पास इनइक्वालिटी आ जाए, I can easily solve that inequality by using the wavy curve method. ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि इनइक्वालिटी को सॉल्व करते टाइम जो इस टाइप की आएगी उनको सॉल्व करते टाइम हमें ध्यान रखना है। ठीक है, so that's all about today's video. तो इस वीडियो में हमने सारे जितने भी पॉसिबल थे वेवी कर्व के क्वेश्चंस हम लोगों ने सारे डिस्कस कर लिए हैं। सो आज की वीडियो में इतना ही। If you like the video, hit the like button and subscribe to our YouTube channel and hit the bell icon to get more updates for such videos.